Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। दास्ता हमेशा गुलाम जनता के मन में राष्ट्रवाद की भावना को जन्म देती है। भारत की जनता ब्रिटिश सत्ता के अधीन जो दास्ता की जिंदगी जी रही थी, उसके दरमियान भारत के लोगों के मन में राष्ट्र की भावना, राष्ट्र के प्रति प्रेम, राष्ट्रवाद का उदय हुआ। आज के इस चैप्टर में हम देखेंगे वो कौन सी परिस्थितियां अंग्रेजों के द्वारा भारत में उत्पन्न की गईं जिसके बीच भारत के लोग उस अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ उठ खड़े हुए और उनके मन में अपने राष्ट्र के प्रति प्रेम, समर्पण और बलिदान की भावना ने जन्म लिया, जिसे हम कहते हैं कि भारत में राष्ट्रवाद का उदय हुआ। वास्तव में भारत के लोगों के बीच एक भावनात्मक जुड़ाव प्राचीन समय से ही देखने को मिलता है, लेकिन उसकी तीव्रता कभी इतनी ज़्यादा नहीं रही जितनी कि 1850 के बाद में हमें दिखाई पड़ती है। और इसीलिए हम कहते हैं कि 19वीं सदी में 1850 के बाद में मुख्य करके भारत की धरती पर राष्ट्रवाद का जो तीव्रतम रूप दिखाई पड़ता है और उसकी परिणति भारत की आज़ादी के रूप में होती है। वास्तव में जो अंग्रेजों के द्वारा जनित परिस्थितियां थी उनकी वजह से ही भारत में राष्ट्रवाद का उदय हुआ और इसमें भारत के तमाम नेताओं, तमाम समाज सुधारकों और तमाम जो है क्रांतिकारी विचारधारा रखने वाले लोगों के महत्वपूर्ण योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। तो इसमें हम देखेंगे कि कौन-कौन सी अंग्रेजों के द्वारा जनित परिस्थितियां थी और क्या-क्या भारत के लोगों का प्रयास था जिसका मिला-जुला परिणाम राष्ट्रवाद के रूप में सामने आता है। पिछले क्लास में हमने राष्ट्रवाद को डिस्कस किया था कि वह सभी कारक जिनकी वजह से लोग एकजुट होते हैं और अपने राष्ट्र के प्रति समर्पण एवं बलिदान की भावना रखते हैं, वो राष्ट्रवाद कहलाता है। राष्ट्रवाद एक भावनात्मक है, विचारधारा है, यह लोगों के बीच में अपने राष्ट्र के प्रति समर्पण की भावना है। तो यह भावना जो भारत में दिखाई पड़ती है या किसी भी ऐसे क्षेत्र में जो गुलामी में बंधा हुआ हो, यानी जो उपनिवेशिक राष्ट्र थे उनके अंदर जो राष्ट्रवाद का उदय हुआ वो मुख्य रूप से अपने उस दास्ता से मुक्ति पाने के उद्देश्य के साथ ही हुआ। राष्ट्रवाद के उदय के कारक तो कई चरणों में इसको हम बांट सकते हैं। देखिए, ये सारी चीजें पढ़ चुके हैं आप, हर एक चीज को आप डिस्कस भी कर चुके हैं, लेकिन राष्ट्रवाद के उदय के संदर्भ में उसे हमें सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज करना है। राष्ट्रवाद के उदय के कारकों में अगर हम रखें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की भूमिका और भारत में सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन, और फिर हम देखेंगे कि अंग्रेजी शिक्षा, अगर हम बात करें, जो मुख्य मुख्य कारण हैं, अंग्रेजी शिक्षा जो भारत में प्रचारित एवं प्रसारित की गई, उसकी वजह से भी भारत में राष्ट्रवाद का उदय हुआ। उन बिंदुओं पर, उन फैक्टर्स पे भी हम डिस्कस करेंगे। अगर हम बात करें पत्र एवं पत्रिकाएं, पत्र एवं पत्रिकाएं तथा साहित्य, किसी भी राष्ट्र, किसी भी देश या किसी भी समाज में जो पत्र एवं पत्रिकाएं एवं साहित्य होता है, उसका भी उस समाज में विचारधारा के निर्माण में बहुत भरपूर सहयोग होता है। तो फिर राष्ट्रवाद के उदय में क्यों नहीं? तो पत्र एवं पत्रिकाएं एवं साहित्य को हम पढ़ेंगे कारक के रूप में। और आर्थिक नीतियां, आर्थिक शोषण आप लिख सकते हैं, नीतियों में शोषण ही आप लिख सकते हैं। जो ब्रिटिश शासन के द्वारा भारत में शोषण किया जा रहा था, उसकी वजह से भी भारत में राष्ट्रवाद के विकास में सहायता मिली। हम बात करेंगे रेलवे एवं संचार के साधन, संचार के साधन, इनका क्या प्रभाव रहा राष्ट्रवाद में। नस्लवाद, नस्लवादी भेदभाव, अंग्रेजों के द्वारा जो भारतीय जनता के साथ में नस्लवादी भेदभाव किए जा रहे थे, उनका प्रभाव। और फिर हम दो महत्वपूर्ण जो गवर्नर थे उनकी भूमिकाओं पर चर्चा करेंगे। लॉर्ड लिटन, लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में, कार्यकाल के निर्णय, जिसमें हम वर्नाकुलर प्रेस एक्ट वगैरह सब पढ़ेंगे। और फिर हम लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन के कार्यकाल की घटनाएं, कार्यकाल की घटनाएं, जिसमें हम इल्बर्ट बिल विवाद को विशेष करके पढ़ेंगे, इल्बर्ट बिल विवाद। और इसके बाद जो है हमारे देश में राष्ट्रवाद के उदय में जो वैश्विक कुछ कारक हैं, वैश्विक क्रांतियों का प्रभाव भी रहा है, वैश्विक क्रांतियों का प्रभाव, इससे भी हमारे जो है राष्ट्रवाद के उदय में सहायता मिली। तो ये कुछ प्रमुख प्रमुख फैक्टर हैं, और भी बहुत सी चीजें हैं जो हम साथ में डिस्कस कर लेंगे। हम देखेंगे कि यहाँ पे कई प्रकार के प्रश्न बनेंगे, जैसे कि पूरा अगर आपको दिया जाता है कि भारत में राष्ट्रवाद के उदय एवं विकास पे चर्चा कीजिए, तो आपको थोड़ा-थोड़ा सभी चीजों को उसमें सम्मिलित करना होता है। और कभी-कभी प्रश्न आपको दिया जाएगा किसी एक सेगमेंट को, जैसे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की भूमिका क्या रही है राष्ट्रवाद के उदय में, या फिर आपसे कह दिया गया कि लॉर्ड रिपन के कार्यकाल की जो घटनाएँ हैं, इल्बर्ट बिल विवाद, वो किस प्रकार से राष्ट्रवाद के उदय में सहयोग प्रदान करता है, या भारत के सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन राष्ट्रवाद के उदय में या विकास में किस प्रकार सहयोग करते हैं। तो इन सब चीज़ों पे अलग-अलग क्वेश्चन भी दिए जा सकते हैं और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में भी बहुत से प्रश्न इसमें से बनते हैं और इसमें से ज़्यादातर चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस भी कर चुके हैं, बस उसे अब राष्ट्रवाद के संदर्भ में हमें अरेंज करना है। तो यहाँ पर हम चलिए इस पे डिस्कस करना शुरू करते हैं। सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की क्या भूमिका थी हमारे राष्ट्रवाद के उदय में, शुरुआत यहीं से हम करेंगे। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आप देखते हैं कि बहुत दिनों से जो अंग्रेजों के प्रति क्रोध भारत के लोगों के बीच में पनप रहा था, उसी का परिणाम के रूप में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल हो गई उस समय। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का राष्ट्रवाद के उदय में भूमिका, यहां से प्रारंभिक राष्ट्रवाद हम कह सकते हैं शुरुआत हो जाती है। धीरे-धीरे लोगों के मन में एक राष्ट्रवादी भावना जन्म लेना शुरू कर देती है। क्या कारण रहे? देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बहुत बड़ी क्रांति थी और पहली बार अंग्रेजों के खिलाफ इतनी बड़ी क्रांति हुई थी। प्रथम बार, प्रथम बार अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ एक व्यापक आंदोलन, छोटे मोटे आंदोलन तो होते रहे थे, प्रथम बार अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ एक व्यापक आंदोलन था ये। बहुत से विचारक इसको मात्र एक विद्रोह मानते हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि यह एक स्वतंत्रता संग्राम था और शुरुआत यहीं से हो जाती है, क्योंकि इसके बाद फिर कहीं हमको स्टॉप देखने को नहीं मिलता है। अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक लगातार भारत ने संघर्ष किया है अंग्रेजों के साथ में, चाहे वो वैचारिक रूप से हो, चाहे वो आंदोलन के रूप में हो, वो उदारवादी रहा हो, क्रांतिकारी रहा हो, आक्रामक रहा हो, किसी प्रकार से भी रहा हो, लेकिन लगातार युद्ध चलता ही रहा है। राष्ट्रीय कांग्रेस जो स्थापना हुई अठारह सौ पचासी में, वो भी इसी के बाद ही होती है, कोई बहुत ज़्यादा समय उसमें नहीं था, बीस पच्चीस वर्षों का। तो प्रथम बार अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ एक व्यापक आंदोलन था। आंदोलन तत्कालिक रूप से असफल माना गया। तत्कालिक रूप से असफल है। देखिए, असफल होने से बहुत सारी चीजें सीखने को मिली। तत्कालिक रूप से जो है असफल हुआ और भारत के लोगों ने, भारत के लोगों ने संगठन, एकता एवं नेतृत्व की उपयोगिता को समझा, उपयोगिता को समझा। सबसे बड़ा ये परिणाम था, क्योंकि यहाँ पर हम संगठन, एकता और नेतृत्व इन्हीं बहुत सारी चीजों की वजह से असफल हो गए थे। तो जो भारत के बुद्धिजीवी लोग थे, भारत के जो सोचने वाले लोग थे, उन्होंने संगठन, एकता और नेतृत्व की उपयोगिता को समझा और आगे उन्होंने प्रयास शुरू किए कि किस तरह लोगों को एकजुट किया जाए, किस तरह से संगठन बनाया जाए। हम देखते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद में बंबई, मद्रास और कलकत्ता के क्षेत्रों में कई संगठन बन बन करके उभरने लगे। हम पढ़ेंगे कांग्रेस की स्थापना से पहले बहुत सारी संस्थाओं का निर्माण होने लगा और वो सब किधर ले जा रहे थे लोगों को? राष्ट्रवाद की तरफ ले जा रहे थे। वो लोगों को जोड़ने का काम कर रहे थे, वो लोगों को एक सूत्र में, एक धारा में लाने का प्रयास कर रहे थे, क्योंकि लोगों ने ये समझ लिया कि हम असफल क्यों हुए। हम असफल इसलिए हुए क्योंकि जो अंग्रेजी सत्ता थी वो एकजुट थी, उनका नेतृत्व था एक, और हमारा जो नेतृत्व, हमारा जो एकता थी वो सब कई खंडों में विभक्त थी, इसीलिए हम वहां पर असफल हुए। तो राष्ट्रवाद यहीं से समझ लीजिए उसका विकास होना प्रारंभ हो जाता है। अगर हम बात करें क्या इससे पहले भारत में राष्ट्रवाद था या नहीं था, तो निश्चित तौर से था। भावनात्मक रूप से हमारे चेतना में राष्ट्रवाद प्राचीन समय से ही है, हम उस पर भी डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो तीव्रता दिखाई पड़ती है अठारह सौ सत्तावन के बाद में, वो धीरे-धीरे बढ़ती चली जाती है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि राष्ट्रवाद का जो प्रमुख रूप है, जो दिखाई पड़ता है, नजर आता है, वो इसी समय आता है। इसीलिए हम कहते हैं यहीं से उदय हुआ और विकास हुआ। लेकिन यह अंग्रेजों की देन नहीं थी, इस पे भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि उन्होंने जो भी परिस्थितियाँ भारत में उत्पन्न की थी, उन परिस्थितियों की वजह से भारत के लोगों ने राष्ट्रवाद को जन्म दिया था, ना कि अंग्रेजों ने राष्ट्रवाद भारत में विकसित कराने में कोई सहयोग किया था। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उन्होंने अपने स्वार्थ के लिए ही वो परिस्थितियाँ उत्पन्न की थी, या आप कह सकते हैं कि अपने स्वार्थ के लिए जो नीतियाँ उन्होंने भारत में चलाई, उनकी वजह से जो परिस्थितियाँ उत्पन्न हुई, वो परिस्थितियाँ भारत के लोगों के लिए नकारात्मक थी, और उसी नकारात्मकता की वजह से भारत एक धारा में आया और लोग एकजुट हुए। लोगों ने उपनिवेशवाद के खिलाफ अपने आप को एकत्रित किया और संघर्ष किया, और वो आपस में जुड़ना, वो एकता का जो बॉन्ड था वो धीरे धीरे इतना सुदृढ़ होता चला गया कि वो एक राष्ट्र के रूप में आगे निकल करके आएगा। तो भारत के लोगों ने संगठन, एकता और नेतृत्व की उपयोगिता को समझा और यहाँ से क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर लिखे गए साहित्य, लिखे गए, इस पे अनेक पुस्तकें लिखी गई, लोकगीत, लोक रचनाएँ, नाटक, बहुत सारा लिखा गया इस पे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर लिखे गए साहित्य ने लोगों में देश प्रेम को जागृत किया। अठारह सौ सत्तावन के बलिदानी, जिन लोगों ने बलिदान दिया इसमें हमेशा लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बने, लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बने। जब लोग एक जैसा सोचना शुरू कर देते हैं, जब लोग एक लक्ष्य के पीछे लग जाते हैं, तो वहीं से हम कहते हैं लोग एकजुट हो रहे हैं, लोग अपने देश से प्यार करना सीखना शुरू कर देते हैं और यही से तो, यही सब चीज़ें तो राष्ट्रवाद की तरफ ले जाती हैं। हम राष्ट्रवाद के चरम पे पहुँच जाएँगे। हम देखेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से धीरे-धीरे जो राष्ट्रवाद पनपना शुरू हुआ वो एक राष्ट्रीय मंच के रूप में सामने आया, कांग्रेस के रूप में। पहले छोटी-छोटी पार्टियाँ बनेंगी, उसके बाद एक बड़ी जो है अखिल भारतीय पार्टी बन करके आई राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। शुरुआत में उस पर कई आरोप भी लगेंगे, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद उदारवादी चरण उसमें रहा, यानी लोगों ने अपील करके अंग्रेजी सत्ता से रिक्वेस्ट करके अपने अधिकारों को प्राप्त करने का प्रयास किया, लेकिन उसके बाद उसमें हम देखेंगे कि जो है उग्रवादी विचारधारा भी आई, यानी गरमपंथी, नरमपंथी भी पढ़ेंगे, उसके बाद गरमपंथी भी आए, यानी उन्होंने कहा कि नहीं, ये नरमी से काम नहीं चलेगा, हमको अपने शक्ति को भी प्रदर्शित करना होगा। फिर हम देखेंगे किस प्रकार से बंगाल विभाजन के बाद में आंदोलन प्रारंभ हुए और लोगों ने अपने अधिकारों को मांगना शुरू कर दिया। यानी राष्ट्रवाद की जो तीव्रता है वो लगातार बढ़ती जा रही है। राष्ट्रवाद की वजह से राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा है और उसी राष्ट्रीय आंदोलन जो है वो राष्ट्रवाद की भावना को और हवा दे रहा था। यानी दोनों प्रक्रियाएँ साथ साथ चल रही थी। जितनी तेजी से हम देखेंगे राष्ट्रीय आंदोलन बढ़ेंगे, एक के बाद एक राष्ट्रीय आंदोलन बढ़ते जाएँगे और उन आंदोलनों की वजह से भी भारत के लोगों के अंदर का जो देश प्रेम है, जो राष्ट्रवाद है, वो और ज्यादा तीव्र होता चला जाएगा। गांधी युग आया और लोगों की सहभागिता इसमें बढ़ गई। असहयोग आंदोलन से देखेंगे कि गांधी जी ने अपने प्रभाव से जो जनता का निचला तबका है वहाँ तक इस आंदोलन को पहुँचा दिया। किसान, मजदूर, व्यापारी और हर एक वर्ग के लोग सब सम्मिलित हो गए इस आंदोलन में।
यानी अब यहाँ पर आंदोलन अपने चरम पे पहुँच रहा था। 1930 को देखेंगे हम। 1930 में किस प्रकार से जो है नमक के लिए दांडी यात्रा, बहुत लोगों ने उसमें भाग लिया और फिर 1942 भारत छोड़ो आंदोलन तक आते आते राष्ट्रीय आंदोलन अपने चरम पे पहुँच चुका था और भारत का राष्ट्रवाद भी अपने चरम सीमा पर पहुँच चुका था। तो इस तरह हम देख रहे थे कि राष्ट्रवाद आंदोलन को तेज कर रहा था और आंदोलन राष्ट्रवाद को और ज़्यादा हवा दे रहे थे। और उसी बीच में हम देखेंगे किस प्रकार से इस राष्ट्रवाद के बीच में सांप्रदायिकता ने भी जन्म लिया और भारत और पाकिस्तान के बंटवारे के रूप में उसकी परिणति हुई, वो भी हम डिस्कस करेंगे। अठारह सौ सत्तावन के बलिदानी हमेशा लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बने। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के क्रूर दमन क्रूर दमन ने भारतीयों को, भारतीयों के मन में अंग्रेज़ों के प्रति, अंग्रेज़ों के प्रति घृणा भर दी। इतना क्रूर दमन किया गया, आपने देखा कि जो भारत का मुगल सत्ता का अंतिम प्रतीक बहादुर शाह ज़फ़र थे, उनको भी हटा दिया गया। यानी मुगल सत्ता को जो प्रतीक रूप में चल रही थी, उसको पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया। क्रूर दमन किया गया, उनके घर के सदस्यों को, उनके पुत्रों पौत्रों को गोली मार दी गई उनके सामने ही। और उसके बाद में जो जनता के ऊपर कहर ढाया गया, उससे जो है भारत की जनता के मन में एक प्रकार से अंग्रेज़ों के प्रति घृणा हो गई। चाहे अंग्रेज़ अगर कुछ अच्छे भी थे तो उनके प्रति भी एक नस्लवादी घृणा उत्पन्न हो जाती है, जिसकी वजह से अपने लोगों के साथ एकता उत्पन्न होना स्वाभाविक है, शुरू हो जाता है और भारत के लोग एक दूसरे के निकट आना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पे परिणाम के रूप में कुछ और चीजें हैं, जैसे सत्ता में परिवर्तन। अठारह सौ सत्तावन के बाद में सत्ता में परिवर्तन हुआ। क्या-क्या हुआ? कंपनी का शासन आपने देखा समाप्त हो गया, कंपनी का शासन समाप्त और ब्रिटिश क्राउन का शासन शुरू, ब्रिटिश क्राउन का शासन प्रारंभ। लेकिन जब ब्रिटिश सत्ता आई तो अठारह सौ सत्तावन की तरह की फिर से कोई क्रांति न हो जाए, इसलिए शासन अब अधिक प्रतिक्रियावादी हो गया था। शासन अब अधिक प्रतिक्रियावादी हो गया था, जल्दी एक्शन लेता था, प्रतिक्रियावादी हो गया था।
एक तो ये चीज आई। दूसरा, शोषण नीतियों में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। शोषण की नीतियों में कोई परिवर्तन नहीं, यानी शोषण वैसे ही चलता रहा, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। सत्ता तो बदल गई, लोगों ने सोचा था कि इस क्रांति के वजह से अब ब्रिटिश सत्ता आ गई, ब्रिटिश क्राउन आ गया है, तो हो सकता है जैसा ब्रिटिश क्राउन का ब्रिटेन में शासन है, वहां के लोगों को जो अधिकार, समानता वगैरह मिलता है वो भारत के लोगों को भी मिलेगा, ऐसा भारत के लोगों ने सोचा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। भारत के लोगों के साथ वही व्यवहार किया गया जो कंपनी किया करती थी। तो इस वजह से क्या हुआ, जब कोई भी नहीं हुआ तो भारत के लोग जो है क्षुब्ध हो गए। इससे भारतीय असंतुष्ट हुए, यानी ये कुछ भी जो है उनके लिए अच्छा नहीं हुआ, असंतुष्ट हुए। और चीज क्या हुई, इसके बाद आया महारानी का घोषणा पत्र, इसे आप लिख लें। यहीं पे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात जो है महारानी विक्टोरिया ने भारत में एक घोषणा पत्र जारी किया। महारानी विक्टोरिया, महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र, ये अगला हेडिंग है, घोषणा पत्र। ये सब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ही परिणाम हैं। आप देखते हैं कि 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को यह घोषणा पत्र पढ़ा गया। जो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन आया, उसी के तहत महारानी विक्टोरिया ने एक घोषणा पत्र जो है वो लॉर्ड कैनिंग से पढ़वाया। इसको जो है इलाहाबाद में पढ़ा गया, इलाहाबाद, और इसको पढ़ा था लॉर्ड कैनिंग, जो पहला वायसराय बना, लॉर्ड कैनिंग ने पढ़ा। और इसको तैयार किया था स्टेनली, स्टेनली ने उदार भाषा में, बहुत मधुर भाषा में इसको तैयार किया गया था। स्टेनली ने इसको उदार भाषा में तैयार किया गया था। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें थी, देखिए चार चीज़ें प्रमुख रूप से इसमें कही गई थी। हम यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन का जो भारत शासन अधिनियम है उसमें जो बिंदु आए थे उन पे चर्चा नहीं करेंगे, वो हम पीछे पढ़ चुके हैं। लेकिन चार वादे किए गए थे जनता के साथ में, उन पे हम बात करेंगे। एक वादा किया गया कि भारतीय, ये वादे थे, एक प्रकार से यह प्रलोभन दिया गया था भारतीय जनता को मधुर भाषा में महारानी विक्टोरिया की तरफ से। इन्होंने कहा कि भारतीय समाज एवं धर्म में, भारतीय समाज एवं धर्म में हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा, हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। और जो लॉर्ड डलहौजी ने जमीनें छीनी हैं जमींदारों की, वो वापस कर दी जाए। और इन्होंने कहा कि भारत में उद्योग, भारत में उद्योग की स्थापना पे बल दिया जाएगा, उद्योग की स्थापना पर बल, ये बात उसमें कही गई। और क्या कहा गया कि जो भारत, जो भारत में पदों की भर्ती है, यानी भारतीय प्रशासन, प्रशासन में भर्ती जो की जाती है, भर्ती में भेदभाव नहीं किया जाएगा, भेदभाव नहीं। इस प्रकार से प्रलोभन वाली बातें, चार प्रमुख बातें, बहुत सी बातें थी उसमें। ये विशेष करके उदार भाषा में महारानी विक्टोरिया के द्वारा स्टेनली से तैयार करवाया गया था और लॉर्ड कैनिंग ने इसको इलाहाबाद के पार्क में पढ़ा। लोगों ने सोचा, हाँ चलिए, कम से कम ब्रिटिश सत्ता ही है तो बहुत अच्छा शासन रहेगा, हमारे धर्म समाज में हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। जमींदारों ने सोचा हमारी सहूलियत होगी, उद्योगों की स्थापना पे बल दिया जाएगा और प्रशासन में भर्ती में कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। लेकिन हुआ सब इसके उलट। लेकिन, लेकिन सरकार किसी वादे पर खरी नहीं उतरी। आगे आप देखेंगे कि सब इसके उल्टा ही हुआ, किसी वादे पर खरी नहीं उतरी। आगे की नीतियों में आप देखते हैं कि भारतीय समाज एवं धर्म में हस्तक्षेप की बात की थी, ये भी उन्होंने नहीं माना। लॉर्ड डलहौजी द्वारा जो है आर्थिक जो नीतियां बदली गई थी उनमें भी सरकार ने कोई परिवर्तन नहीं किया, वैसे ही शोषण और वैसे ही जो है लगान वगैरह की दरें उसी तरह सब जारी रही, कोई सहूलियत नहीं दी गई। उद्योगों की स्थापना की बात की गई थी, लेकिन हमने देखा कि कृषि का वाणिज्यीकरण और विऔद्योगिकीकरण उसके बाद और तेजी से बढ़ गया। भारत से धन का बहिर्गमन ब्रिटिश सत्ता आने के बाद में और भी ज्यादा व्यवस्थित तरीके से होने लगा। भारतीय प्रशासन में भर्ती में भेदभाव की बात की गई थी, लेकिन आगे चल के हम देखते हैं सिविल सेवा की जो नौकरियों में उम्र है उसको 21 से घटा के 19 कर दिया गया। यहां पर भी कोई सहूलियत हमको दिखाई नहीं पड़ती है कि जो विक्टोरिया ने घोषणा की थी उसका एक अंश भी माना गया हो। तो सरकार किसी वादे पर खरी नहीं उतरी और इसने लोगों को सर-, सरकार के विरुद्ध असंतुष्ट किया। इस कारण लोग असंतुष्ट रहे, असंतुष्ट रहे और स्वतंत्रता उपनिवेशवाद, उपनिवेश से मुक्ति पाने की भावना ने जन्म लिया। मुक्ति पाने की भावना पनपने लगी। लोगों के मन में उपनिवेश से मुक्ति पाने की भावना जो है वो धीरे धीरे घर करने लगी। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के परिणाम स्वरूप जो घटनाएँ भारत में घटी, चाहे वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान रही हों, चाहे वो उसके बाद होने वाले परिवर्तनों में दिखाई पड़ती हैं, उन सबसे क्या हो रहा है, उन सबसे लोग जो है अंग्रेजों की सत्ता से और ज़्यादा असंतुष्ट हो रहे थे और इस वजह से वो उपनिवेश से मुक्ति पाने की भावना उनके मन में बढ़ती जा रही थी। और हम जानते हैं कि राष्ट्रवाद का उदय, यानी लोगों के अंदर एकजुट होने की भावना, चाहे वो किसी भी आधार से हो, वो तभी जन्म लेती है जब लोग एक जैसा सोचना शुरू कर देते हैं, जब उनके लक्ष्य एक हो जाते हैं और जब उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वो एक तरीके पे चलने के लिए एकजुट होने लगते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उपनिवेश से मुक्ति पाने की भावना धीरे-धीरे लोगों के मन में जन्म लेने लगती है और यही आगे चल करके और बलवती हो जाती है जब इसमें लोग इसको और हवा देना शुरू कर देते हैं। एक तरफ तो भारत के लोग जैसे बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, सुरेंद्रनाथ बनर्जी जैसे अनेक नेता जो शुरुआत में आए कांग्रेस में, दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब, बहुत से लोग, तो ये सब लोग क्या है, इस राष्ट्रवाद को और हवा देने लगे लोगों के अंदर राष्ट्रवाद को बढ़ाने के लिए। और साथ ही साथ जो भारत में समाज एवं धर्म में सुधार किए गए थे उनके द्वारा लोगों में भी जागृति बढ़ रही थी और अंग्रेजी शिक्षा भी लोगों के अंदर नए विचार ला रही थी। विदेश के जो विचार थे जहाँ पे स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, इन सब चीज़ों की बात की जा रही थी, वो भी लोगों के अंदर आ रही थी और लोग असंतुष्ट तो थे ही, तो फिर वो एकजुट होना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो योगदान है राष्ट्रवाद के उदय में, उसको समझा। अब इसके बाद हम बात, बात करते हैं कि जो भारत में सामाजिक एवं धार्मिक सुधार किए जा रहे थे, उन्होंने किस प्रकार से राष्ट्रवाद के उदय की भूमिका निभाई, उसमें सहयोग किया। तो देखिए, वहां पे हम कई प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन यही बनता है कि जो सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन चल रहे थे उनकी क्या भूमिका थी, या फिर व्यक्ति विशेष की भूमिका को भी पूछा जा सकता है। सामाजिक एवं धार्मिक, ये दूसरा पॉइंट आपका हो गया। धार्मिक सुधार आंदोलनों की भूमिका, आंदोलन की भूमिका। व्यक्ति विशेष में भी आपसे पूछा जा सकता है, जैसे दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन राय, इनकी क्या भूमिका रही थी राष्ट्रवाद को बढ़ाने में, या फिर सीधे सीधे सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन की भूमिका को बढ़ाने में क्या योगदान है राष्ट्रवाद को बढ़ाने में। तो देखिए, यहाँ पर हम कई चीजों की बात करेंगे। जैसे भारत का जो समाज एवं सुधार का आंदोलन है धर्म का, वो धार्मिक है, उसका आधार जो है धार्मिक या आध्यात्मिक आप कह सकते हैं, आध्यात्मिक है, लेकिन उसमें राष्ट्रवाद भी है, राष्ट्रवाद भी है। आप देखेंगे अभी इसको हम डिस्कस भी कर चुके हैं पूरी तरीके से, उसमें राष्ट्रवाद की झलक भी है। लोगों को एक सूत्र में बांधने की कोशिश की गई है और राष्ट्रीय भावना को जागृत करने का भी प्रयास उसमें किया गया है। तो निश्चित तौर से समाज में जो ये आंदोलन चलाए जा रहे थे उनकी परिणति जो है राष्ट्रवाद के उत्पत्ति में हुई। तो यहाँ पर हम देखें कई सुधारक हैं, जैसे कि हम देखें ब्रह्म समाज, पहले ब्रह्म समाज ही आया, तो ब्रह्म समाज को अगर हम डिस्कस करें, ब्रह्म समाज मतलब है राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय, और इसके बाद जो है आए इसमें केशव चंद्र सेन, केशव चंद्र सेन। तो ब्रह्म समाज हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि राष्ट्रवाद के उदय में ब्रह्म समाज की क्या कोई भूमिका थी। तो जब हम बात करते हैं कि राष्ट्रवाद का उदय अंग्रेजी शिक्षा के माध्यम से और तीव्र हुआ, कैसे, अभी हम डिस्कस भी करेंगे कि अंग्रेजी शिक्षा का क्या महत्व रहा था, लेकिन थोड़ा सा आप समझें। अंग्रेजी शिक्षा पाने की वजह से लोग यूरोप से कनेक्ट हुए, उच्च शिक्षा के लिए वो लंदन गए और वहाँ पर उन्होंने अंग्रेजी साहित्य को पढ़ा। अंग्रेजी साहित्य में वहाँ की क्रांतियों के विषय में जानकारी थी, वहाँ के लोगों के विचार, और वहाँ के लोगों के विचार जो है वो स्वतंत्रता पर आधारित थे, समानता पर आधारित थे, उनके अंदर लोकतंत्र की बातें थी, उनके अंदर स्वाधीनता स्वशासन की बातें थी। तो वो सभी बातें लोगों ने पढ़ी। किस वजह से? क्योंकि वो अंग्रेजी पढ़ने के लायक हुए तभी तो उन्होंने पढ़ी। वैसे हिंदी के लेखकों के विचार तो ऐसे थे नहीं, थे भी तो बहुत सूक्ष्म मात्रा में थे। तो इस प्रकार से अंग्रेजी जब राष्ट्रवाद के उदय में भूमिका निभाती है तो यहाँ पर हम देखते हैं ब्रह्म समाज अंग्रेजी का समर्थक है और भारत के लोगों के अंदर अंग्रेजी शिक्षा व्याप्त हो, प्रसारित हो, इसके लिए ब्रह्म समाज ने बहुत से काम किए हैं। तो निश्चित तौर से यहाँ से उत्पत्ति का एक मूल है। तो इन्होंने क्या किया था? अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक थे ब्रह्म समाज, अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन। और इसके लिए इन्होंने देखा था कि 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज भी स्थापित किया था। हिंदू कॉलेज की स्थापना, अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन किया। 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई। पत्रकारिता की स्वतंत्रता की समर्थन किया गया। पत्रकारिता के स्वतंत्रता का समर्थन किया गया और समाज की बुराइयों को दूर करने का प्रयास, बुराइयों को दूर करने का प्रयास। अब इन सब की परिणति क्या होगी? इन सबसे क्या हुआ? राष्ट्रीय भावना बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? राष्ट्रीय भावना में वृद्धि हुई। कैसे हुई समझिए। अंग्रेजी शिक्षा का अगर समर्थन किया तो लोग अंग्रेजी के प्रति आकर्षित हुए, अंग्रेजी पढ़ने के लिए लोग गए, क्योंकि सिर्फ अंग्रेजों ने अगर शिक्षा नीति बना दी कि भारत में अंग्रेजी पढ़ाई जाएगी, सिर्फ इतना कह देने से लोग अंग्रेजी नहीं पढ़ने लगे। भारत के लोगों ने बहुत जबरदस्त काम किया है लोगों को अंग्रेजी शिक्षा की तरफ प्रेरित करने के लिए, जैसे कि ब्रह्म समाज का आप उसमें उल्लेखनीय योगदान दे सकते हैं। तो अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन किया, जैसे उदाहरण के लिए आपने दे दिया कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी, जिसमें पाश्चात्य शिक्षा की जो है व्यवस्था की गई थी। तो इनसे जो है लोग शिक्षित हुए, एक नए वर्ग का उदय हुआ। इससे क्या हुआ? अंग्रेजी शिक्षित, अंग्रेजी शिक्षित वर्ग का उदय इसी से तो हुआ। और उन्होंने क्या हुआ? नई विचारधारा से, नई विचारधारा, कौन सी विचारधारा? अंग्रेजी या यूरोपीय, आप लिख सकते हैं कि यूरोपीय, जिसमें क्या बातें थीं? स्वतंत्रता, समानता, देश प्रेम, ये सभी लोकतंत्र की बातें। और इससे क्या हुआ? राष्ट्रवाद के विकास में सहयोग, विकास में सहयोग मिला अंग्रेजी शिक्षा से। अंग्रेजी शिक्षा को ब्रह्म समाज ने प्रचारित किया था। पत्रकारिता का समर्थन इन्होंने किया। देखिए, इनके समय में पत्रकारिता पे प्रतिबंध लगाने की कोशिश की गई, जिसके खिलाफ इन्होंने पहली बार जो है अंग्रेजों को अपनी समस्या से अवगत कराया। आपसे पूछा जा सकता है कि किस व्यक्ति ने पहली बार एक व्यवस्थित तरीके से अपने समाज की समस्या को पत्र के माध्यम से अंग्रेजों तक पहुंचाया, तो राजा राम मोहन राय ने वहां पे संगठित होकर के इस समस्या को पहुंचाया था। समाज की बुराइयों को भी दूर करने का प्रयास किया, सती प्रथा, बहुविवाह और विधवा विवाह का समर्थन किया। इन सब चीज़ों से समाज में एक सकारात्मक सोच ने जन्म लिया और लोग अपनी समस्याओं से जब निजात पाए तो वो जो है आधुनिक विचारधारा की तरफ बढ़े।
क्योंकि इस सब चीज़ों ने समाज को कुंठित कर रखा था, एक सीमित दायरे में, एक रूढ़िवादी परंपरा में बांध रखा था। जब लोग इससे मुक्त हुए तो लोग जो है आधुनिकता की तरफ बढ़े और आधुनिकता में ये सारे विचार उनका इंतजार कर रहे थे, तो वो सब विचार उनके अंदर आए। यहीं से शुरुआत हो जाती है कि लोगों ने नए तरीके से सोचना शुरू किया कि हाँ, राष्ट्रीय भावना भी कोई चीज़ है और हम इस तरह एकजुट हो सकते हैं। तो ब्रह्म समाज का ये योगदान है। इसके बाद अगर हम बात करें कि स्वामी दयानंद सरस्वती या आर्य समाज, उस पर बात कर लेते हैं। तो स्वामी दयानंद सरस्वती को तो तीव्र राष्ट्रवाद का जनक भी माना जाता है। आर्य समाज, आर्य समाज, स्वामी दयानंद सरस्वती, इसको भी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। सिर्फ हम इसमें उन बिंदुओं को खोजने की कोशिश करेंगे जो भारतीय लोगों को राष्ट्रवाद की तरफ ले जाते हैं। देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती को क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है भारत का मार्टिन लूथर। मार्टिन लूथर, क्योंकि मार्टिन लूथर ने क्या कहा था? मार्टिन लूथर ने विचार दिया था कि बाइबल की तरफ वापस चलो। इन्होंने कहा था बाइबल की तरफ चलो, ऐसा नारा इन्होंने दिया था। और स्वामी दयानंद सरस्वती ने क्या कहा? वेदों की तरफ चलो, यानी वेदों की तरफ लौटो। अब आप सोचेंगे वेदों की तरफ लौटो, अपनी प्राचीन संस्कृति को पहचानने की कोशिश करो, इससे राष्ट्रवाद का क्या मतलब है? तो जब लोग अपनी संस्कृति को पहचानते हैं, जब लोग इस समय अंग्रेजों के शासन तक आते आते लोग अपने आप को हीन समझने लगे थे। इसको आपको डिफाइन भी करना पड़ेगा कि अगर स्वामी दयानंद सरस्वती या फिर स्वामी विवेकानंद या और भी जो लोग हैं जो अपने वेदों को जो है सर्वोच्च मानते थे, अपनी प्राचीन संस्कृति को तवज्जो देते थे, उससे लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना कैसे आती है? उससे लोगों के अंदर राष्ट्र भाव की भावना इस प्रकार आती है कि जब लोग अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता और अपने धर्म के प्रति सचेत होते हैं, जागरूक होते हैं, तो लोग एकजुट होते हैं। क्योंकि इस समय तक आते आते अंग्रेजों ने भारत के मन में एक ऐसी भावना विकसित कर दी थी कि यूरोप के जो अंग्रेज हैं या वहाँ का धर्म है वो सुपर है और भारत की संस्कृति, भारत के लोग इन्फीरियर हैं, डाउन हैं, यहाँ की संस्कृति में कुछ भी वैल्यूएबल नहीं है, सब बुराइयाँ हैं, यहाँ के धर्म किसी काम के नहीं है, वो उसमें बहुत सारी कर्मकांड, बुराइयाँ बहुत कुछ है और यहाँ के लोगों से यूरोप की जो नस्ल है वो उच्च है, तुम्हारी संस्कृति डाउन है। और ये बहुत से सालों से चला आ रहा था। तो धीरे धीरे यहाँ के लोग भी अपने आप को हीन भावना से देखने लगे थे कि हाँ ये ईसाई धर्म सुपर है, ये यूरोपीय सुपर हैं, हमारी संस्कृति में ये बुराई है। आप आज भी देखेंगे बहुत सारे लोग अपने धर्म, समाज और संस्कृति की बुराई इस तरीके से करने लगते हैं कि वो सीना चौड़ा करके करने लगते हैं, क्योंकि उनको अपनी संस्कृति का अच्छी तरीके से ज्ञान ही नहीं है। लोगों ने जो उनको बता दिया कि तुम्हारी संस्कृति में ये कमी है, तो उसकी सच्चाई को जानने का प्रयास ही नहीं करते हैं कि हाँ वास्तव में है या नहीं है। तो ऐसे समाज सुधारकों ने वास्तविक जो अपने प्राचीन जो मूल है उससे परिचित कराने का प्रयास किया, लोगों ने उसको समझा और गौरवान्वित हुए कि हाँ हमारी संस्कृति और सभ्यता भी किसी से कमतर नहीं है, और लोग एकजुट होना शुरू हो जाते हैं। और क्या कहा इन्होंने? स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा कि भारत भारतीयों के लिए है, भारत भारतीयों के लिए है। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि भारत के लोगों को एकजुट होकर के स्वयं अपना शासन संभालना चाहिए। यूरोप के लोगों के विपक्ष में है बात ये, भारत भारतीयों के लिए है। तो राष्ट्रवाद ये नहीं है, इसका इसका क्या परिणाम है? इसका परिणाम राष्ट्रवाद नहीं है क्या? बिल्कुल है, राष्ट्रवाद को ही तो हवा दे रहे हैं ये, भारत भारतीयों के लिए है। और सत्यार्थ प्रकाश में इन्होंने क्या लिखा? सत्यार्थ प्रकाश जो इनकी पुस्तक है उसमें इन्होंने क्या लिखा? इस उसमें जो है स्वामी दयानंद सरस्वती ने लिखा कि विदेशी शासन चाहे जितना अच्छा हो, विदेशी शासन कितना भी अच्छा हो, कितना भी अच्छा हो, स्वदेशी उससे हमेशा बेहतर है, स्वदेशी उससे कई गुना बेहतर है। ये उसका अर्थ है। वही शब्द नहीं है जैसा इन्होंने लिखा, लेकिन उसका अर्थ यही है, विदेशी शासन कितना भी अच्छा हो, स्वदेशी उससे हमेशा बेहतर है। यानी यहाँ पर ये स्वदेशी शासन को प्रमोट कर रहे हैं, तो क्या ये राष्ट्रवाद के उदय में सहयोग नहीं है? बिल्कुल है। तो यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने स्वदेशी शब्द जो है दिया, स्वदेशी शब्द, स्वशासन की बात की, स्वशासन का प्रथम प्रयोग किया इन्होंने, प्रथम बार प्रयोग। यहीं से जो है स्वशासन की बात उठती है। इन्होंने एक राष्ट्रभाषा की बात की, राष्ट्रभाषा हिंदी की बात कही। यह क्या है? लोगों को एक सूत्र में बांधने का प्रयास है कि हमारी एक राष्ट्रभाषा होनी चाहिए हिंदी। ये प्रथम व्यक्ति थे प्रथम व्यक्ति जिन्होंने विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार की बात की, विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार की बात की। ये सब क्या है? ये सब है कि अपने देश को प्राथमिकता, इन सब चीजों का परिणाम क्या निकल के आ रहा है? इन सब चीजों का परिणाम निकल के आ रहा है कि अपने देश को प्राथमिकता देने की बात, प्राथमिकता, इसमें स्वशासन की बात है, इसमें जो है स्वाधीनता की बात है और अपनी संस्कृति की उत्कृष्टता की बात है। और इन सब चीजों से क्या है? ये राष्ट्रवाद की बात है, सीधी तौर से ये अपने राष्ट्र के प्रति समर्पण की बात है। तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो है एक तीव्र राष्ट्रवाद को जन्म दिया। इनका जो राष्ट्रवाद है वो तीव्र है, तीव्र राष्ट्रवाद। राजा राम मोहन राय के अंदर तीव्र, इतनी तीव्रता नहीं दिखाई पड़ती है जितनी तीव्रता जो है राष्ट्र के प्रति जो है स्वामी दयानंद सरस्वती में दिखाई पड़ती है। और यही वजह थी, इसी तीव्र राष्ट्रवाद के वजह से ही आप देखते हैं कि इनके ऊपर आरोप भी लगे, आरोप लगे। जैसे कि क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो आप नोट कर लें, एक वैलेंटाइन सिरोल राइटर हैं, पीछे भी चर्चा की थी, वैलेंटाइन सिरोल, ये लंदन टाइम्स के जो है, लंदन टाइम्स के संवाददाता हैं, ये संवाददाता थे। इन्होंने जो है अपनी एक पुस्तक थी उसमें लिखा था कि जो आर्य समाज है या भारत में जो अशांति है वो हिंदू अशांति है और उसके जन्म में जो है आर्य समाज या स्वामी दयानंद सरस्वती का बहुत योगदान है। यानी इनके ऊपर सीधे इल्जाम लगाया कि भारत में अशांति के जनक कौन है, स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। तो ऐसा जो है वैलेंटाइन सिरोल ने लिखा था। इन्होंने कहा था कि आर्य समाज, आर्य समाज या ब्रैकेट में आप दयानंद सरस्वती लिख लीजिए, दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती भारत में अशांत के जनक हैं, अशांत के जनक। बाल गंगाधर तिलक के ऊपर भी ऐसा ही आरोप लगाया था इन्होंने। वैलेंटाइन सिरोल ने कहा कि जो भारत में अशांति जन्म ले रही है, वह एक प्रकार से हिंदू अशांति है और उसको जो हवा दे रहे हैं वो आर्य समाज के लोग, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती यानी आर्य समाज जो है वो भारत में अशांति का जनक है, ऐसा जो है वैलेंटाइन सरोल ने कहा। हालाँकि इनको बाद में जो है भारत के राष्ट्रीय नेताओं के द्वारा लिख करके लिखित जवाब भी दिए गए, जिससे इनका मुंह बंद किया गया। और इस वजह से जो है आर्य समाज पर जो है ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध भी लगाए थे कई बार। बाद में उन प्रतिबंधों को हटाया भी गया। 1910 में जो है यूपी के गवर्नर थे, उन्होंने भी हटाया था। तो इस प्रकार हम देखते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो है राष्ट्रवाद को बढ़ाया, लोगों के अंदर राष्ट्रीय भावना को जगाने की कोशिश की। अब हम अगर बात करें स्वामी विवेकानंद यानी रामकृष्ण मिशन, स्वामी विवेकानंद ने किस प्रकार से भारत के युवाओं में खास करके जो है अपने राष्ट्र प्रेम, अपनी संस्कृति, अपने धर्म के प्रति जो है गौरव का जो एक भावना है, गौरव की भावना विकसित करने में बहुत योगदान दिया है। तो अगले जो हमारे समाज सुधारक या आप कह सकते हैं रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण मिशन, स्वामी विवेकानंद, इनके विषय में भी हम डिटेल में सब कुछ पढ़ चुके हैं। सिर्फ हम कुछ बिंदुओं को लिखेंगे जिससे कि ये प्रतीत हो कि इन्होंने किस प्रकार से राष्ट्रवाद को बढ़ने में सहयोग किया। देखिए, सबसे पहली बात तो अठारह सौ तिरानवे शिकागो, अठारह सौ तिरानवे शिकागो क्या हुआ था वहां पे? विश्व धर्म सम्मेलन में भाग लिया। यहीं से कहानी शुरू हुई। इस सम्मेलन में इन्होंने क्या किया? भाषण दिया, ओजस्वी भाषण, और विश्व में भारतीय अध्यात्म एवं हिंदू धर्म का परचम लहरा दिया। लोग बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने यहां तक कि कहा कि भारत में ऐसे धर्मगुरु हैं तो वहां पर किसी अन्य धर्म को प्रचारित करने के लिए अगर हम किसी को भेजते हैं तो हमारी मूर्खता है। जहां से इतना आध्यात्मिक ज्ञान लेकर आने वाले लोग, स्वामी विवेकानंद जैसे लोग विश्व धर्म सम्मेलन में आए हैं। तो अब इस चीज से इस चीज़ से राष्ट्रवाद का क्या अर्थ है, क्या मतलब है? क्या इस चीज़ से राष्ट्रवाद में कोई फर्क पड़ा है? बिल्कुल। जब भी अपने धर्म, अपने देश, अपने संस्कृति के प्रति लोगों का गौरव बढ़ता है, लोग गौरवान्वित होते हैं, लोग समझते हैं कि हाँ, हमारी संस्कृति, हमारे धर्म और हमारे देश में इतनी शक्ति है, हम प्राचीन समय से ही इतने महान हैं, तो लोग इस बात पे एकजुट होना शुरू होते हैं। अगर आपको कहा जाए कि हमारी संस्कृति, हम जहाँ से आए, हमारा जो इतिहास है वो बहुत गौरवशाली है और हम पूरे विश्व के गुरु थे, आप इस बात पे गौरव को महसूस करेंगे कि हाँ, हम इस भारत की धरती के जन्म लेने वाले एक इंसान हैं जिसका इतना गौरवशाली इतिहास रहा है, इतनी अच्छी परंपरा और इतना गौरवशाली हमारा धर्म रहा है, जिसको विश्व ने स्वीकार किया है। तो क्या होगा, हम सभी लोग एक सूत्र में बंधने लगेंगे, एकजुटता की भावना, एकता की भावना और एक राष्ट्र प्रेम की भावना जन्म लेगी। तो इससे क्या हुआ, इससे जो है लोगों में लोगों में अपनी संस्कृति अपनी संस्कृति, धर्म एवं इतिहास इतिहास पर गर्व हुआ गर्व हुआ, लोग गौरवान्वित हुए और इससे जो क्या हुआ, इससे जो है राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रवाद के विकास में सहयोग मिला, विकास में सहयोग मिला। क्योंकि हम राष्ट्रवाद में जब पढ़ रहे थे तो कोई भी ऐसा संस्कृति है, इतिहास है, इस चीज पर जब लोग एकत्रित होते हैं तो वही तो राष्ट्रवाद है। जब तक हम अपने इतिहास को, इतिहास के गौरव को समझेंगे नहीं, जब तक हम अपने धर्म, परंपरा, संस्कृति, भाषा पे गौरवान्वित नहीं होंगे, तब तक क्या हम एकजुट हो सकते हैं? और जब हम एकजुट होते हैं, एक दूसरे से भावनात्मक रूप से जुड़ते हैं, तो हम एक दूसरे के दर्द को भी समझते हैं कि अगर लखनऊ में अंग्रेज हमारे लोगों को सता रहे हैं तो उसका दर्द हम यहाँ मद्रास में बैठकर भी अनुभव करते हैं और मद्रास में प्रतिशोध लेने की कोशिश करते हैं। ये क्या है? ये राष्ट्रवाद है। यूपी में हो रहे जो शोषण है उसका विरोध अगर बंबई में किया जा रहा है तो ये क्या है? ये राष्ट्रवाद है। क्योंकि कुछ न कुछ कनेक्शन उत्तर प्रदेश और बंबई के बीच में है, और वो क्या है? वो एक भावनात्मक कनेक्शन है, और भावना ही तो राष्ट्रवाद है। राष्ट्रवाद कोई भी एक ऐसी भावना है जो लोगों को आपस में जोड़ देती है। तो ऐसी भावनाओं का ही जन्म इन समाज सुधारकों के द्वारा किया जा रहा था और जिससे राष्ट्रवाद के बीज पनपना प्रारंभ होते हैं और धीरे-धीरे जो है राष्ट्रवाद अपने और उग्र रूप में आता जाएगा, चरम रूप में पहुंचेगा। तो लोगों ने अपनी संस्कृत, धर्म, इतिहास पर जो है गर्व महसूस किया और इससे राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रवाद में विकास में सहयोग मिला। युवाओं को स्वामी विवेकानंद ने युवाओं, विद्यार्थियों विद्यार्थियों एवं अन्य वर्गों को धैर्य, साहस और कर्म की प्रेरणा दी। स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि धैर्य, साहस और कर्म, आपने सुना होगा उन्होंने कहा कि उठो, जागो और तब तक संघर्ष करते रहो जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। यहाँ पर क्या चीजें बात कर निकल के आती हैं? उठो, जागो, यानी साहस की बात की जा रही है, और तब तक संघर्ष करते रहो, तब तक संघर्ष करते रहो, यानी धैर्य बनाए रखो और तब तक जुटे रहो जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। तो युवाओं, विद्यार्थियों एवं अन्य वर्गों को धैर्य, साहस और कर्म की प्रेरणा देते हैं। ये सब चीजें क्या है? ये सब चीजें लोगों के अंदर एक जुनून भरती हैं जो आगर के राष्ट्रीय आंदोलन में जिसकी परिणति दिखाई पड़ेगी। किसी भी क्षेत्र में अगर आपके अंदर कोई साहस आता है तो आप उसको किसी भी क्षेत्र में यूज कर सकते हैं। हमारे राष्ट्रीय आंदोलनों में भी यही साहस दिखाई पड़ता है। टैगोर लिखते हैं, टैगोर लिखते हैं कि कोई भारत को समझना चाहे, कोई भारत को समझना चाहे अगर, तो स्वामी विवेकानंद को पढ़े। कितनी बड़ी बात है, स्वामी विवेकानंद को पढ़ करके आप भारत को समझ सकते हैं। सुभाष चंद्र बोस लिखते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस क्या लिखते हैं कि स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने राष्ट्रवाद को उत्तेजना प्रदान की, उत्तेजना प्रदान की। अब अगर हम बात करें, चलिए एनी बेसेंट की बात करते हैं। एनी बेसेंट की बात यहीं पर कर लेते हैं। एनी बेसेंट भी विश्व धर्म सम्मेलन में गई थी और भारत में राष्ट्रीय आंदोलनों में भी भाग लिया था, कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता भी की थी। एनी बेसेंट ने भी कहा है कि एक स्वतंत्र व्यक्ति ही, एक स्वतंत्र व्यक्ति ही स्वतंत्र भारत, स्वतंत्र देश, स्वतंत्र देश की स्थापना कर सकता है, स्थापना कर सकता है, कर सकता है। एक स्वतंत्र व्यक्ति ही स्वतंत्र देश की स्थापना कर सकता है, यानी हमें स्वतंत्रता प्राप्त करनी होगी। तो इस प्रकार से हम देखते हैं सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलनों में जो लोग जुड़े उन लोगों ने राष्ट्रवाद को बढ़ाने में बहुत सहयोग किया है। और यहीं से आप एक पॉइंट और नोट करेंगे कि अनेक राष्ट्रवादी नेता, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके कह देने मात्र से ही आपका सब कुछ हल हो जाएगा। राष्ट्रवादी नेता जैसे बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले आदि। बहुत नाम है, तीन उदाहरण बहुत हैं। बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले आदि लोग इन्हीं सामाजिक आंदोलनों से जुड़े थे, आंदोलनों से जुड़े थे। क्या निष्कर्ष निकल के आ रहा है कि इन आंदोलनों ने ऐसे नेताओं को बनाया? बाल गंगाधर तिलक जैसे, लाला लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले जैसे नेता इन्हीं सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के आंदोलनों से निकल करके आए थे। ये लोग राष्ट्रीय आंदोलनों में भी थे, ये लोग सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलनों में भी थे। तो दो मंचों पर जो लोग नेतृत्व कर रहे हैं, दो मंचों पर जो लोग हैं, तो क्या उनकी विचारधारा बदल जाएगी? अगर राष्ट्रीय आंदोलनों में वो राष्ट्रवाद की बात कर रहे हैं तो सामाजिक आंदोलनों में उनकी विचारधारा बिल्कुल वैसी ही रही होगी। तो निश्चित तौर से भारतीय सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलनों का जो आधार है वो चाहे भले ही धार्मिक एवं आध्यात्मिक दिखाई पड़ता है, लेकिन उसके अंदर राष्ट्रवाद की भावना भी कूट कूट के भरी हुई है। तो इस प्रकार से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और भारत में धार्मिक एवं सामाजिक सुधार आंदोलनों की राष्ट्रवाद के उदय में क्या भूमिका थी, इस पे हमने चर्चा किया। मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, जब हम आगे कुछ और कारकों पर चर्चा करेंगे।